Hello everyone, yes this is Ankit Singh Pal and welcome to Magnet Brains Hindi medium, जहां आपको मिलता है class 6 to class 12 free education, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। प्यारे बच्चों, Magnet Brains English medium भी प्रोवाइड कराता है आपको class KG to class 12 free education, वो भी हाई क्वालिटी कंटेंट के साथ। यही नहीं, Magnet Brains Hindi medium and English medium CBSE board के साथ साथ UP board, MP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan boards की भी क्लासेस प्रोवाइड कराता है, जिनको आप देख सकते हैं। यानी आप किसी भी बोर्ड से हैं, चले आइए, पढ़ा देंगे। Magnet Brains Hindi medium and English medium e notes and e books की भी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराते हैं, जिनको आप अवेल कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। और सर आपको तो पता ही है, यहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं फुली ऑर्गेनाइज्ड वे में विथ डेली प्रैक्टिस क्वेश्चंस के साथ। यानी इसके बाद आपको कहीं पर भी भटकने की जरूरत नहीं है और सर टेंशन तो बिल्कुल ही नहीं लेना है। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सर आज हम लोग क्या पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे अपना class 12th, जिसका नाम है, कौन सा ट्वेल्थ क्लास में कौन सा चैप्टर पढ़ रहे थे sir? Electromagnetic induction, that is वैद्युत चुंबकीय प्रेरण। इसमें हम लोग पढ़ेंगे प्रत्यावर्ती धारा, दैट इज हम लोग क्या पढ़ेंगे बेटा, AC dynamo generator. क्या पढ़ेंगे? Alternating generator. जो आपने शादी में generator देखा होगा ना, जो शादियों में generator लगा होता है dynamo, या फिर आपकी साइकिल में लगा होता है, जब आपकी साइकिल जो बैटरी वाली साइकिल होती है, पैडल मारते हो, जितना ज्यादा आप पैडल मारते हो उतनी ज्यादा आपकी बैटरी चार्ज हो जाती है, फिर आपकी साइकिल आराम से बिना पैडल मारे चलती रहती है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? dynamo बोलते हैं। क्या बोलते हैं? dynamo बोलते हैं या फिर generator बोलते हैं। तो हम लोग पढ़ेंगे AC generator को। सर generator होता क्या है, जनित्र होता क्या है सर? सर generator क्या होता है, आ, ये क्या करेगा, कुछ मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देगा इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो चलिए सर स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन सर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बेटा बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ और देखते हैं सर क्या कह रहा है sir. AC generator that is alternating current generator, प्रत्यावर्ती धारा generator. आइए बेटा बढ़ते हैं जरा, इसको dynamo भी बोला जाता है जो हमारी साइकिल में लगा होता है। देखिए बेटा, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की क्रिया का सबसे महत्वपूर्ण उपयोग वैद्युत जनित्र अथवा dynamo में किया गया है। यह एक ऐसी वैद्युत चुंबकीय मशीन है जिसके द्वारा यांत्रिकी ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। प्रत्यावर्ती धारा को उत्पन्न करने के लिए प्रत्यावर्ती धारा dynamo dynamo तथा दिष्ट धारा को उत्पन्न करने के लिए दिष्ट धारा dynamo का उपयोग होता है। बेटा क्या होगा कि electromagnetic induction की एक ऐसी मुख्य प्रक्रिया है, एक ऐसी मुख्य प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम लोग बेटा alternating current को उत्पन्न कर सकते हैं। किसको उत्पन्न कर सकते हैं? alternating current को उत्पन्न कर सकते हैं। तथा इसी को हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग प्रत्यावर्ती धारा जनित्र कहते हैं या फिर डायनामो कहते हैं। इसका सिद्धांत क्या है, ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है, चलिए वो भी देख लेते हैं। बोला जाता है कि जब किसी बंद कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में तेजी से घुमाया जाता है तो उसमें, उनमें, उसमें से गुजरने वाली फ्लक्स रेखाओं की संख्या में लगातार परिवर्तन होता है, जिसके कारण कुंडली में वैद्युत धारा प्रे, प्रेरित हो जाता जाती है। कुंडली को घुमाने में जो कार्य करना पड़ता है अर्थात यांत्रिक ऊर्जा वह होती है, जो मैकेनिकल एनर्जी हमारी खर्च होती है, वही कुंडली में वैद्युत ऊर्जा के रूप में प्राप्त होती है। प्यारे बच्चों, क्या होता है कि ये अभी इसका डायग्राम भी समझेंगे कि जो हमारा generator होता है वो बनता कैसे है। क्या होता है, इसमें दो मैग्नेट लगी होती है। क्या लगी होती है? दो चुंबक लगी होती है, एक इधर की तरफ मैग्नेट लगी होती है, एक इधर की तरफ मैग्नेट लगी होती है। बीच में एक मेटल की शाफ्ट, एक मेटल की कॉइल लगी होती है। क्या लगी होती है? एक, एक कुंडली लगी होती है जो कि मेटल की होती है, ठीक है। उस कुंडली, उसके बहुत सारे टर्न होते हैं कॉपर वायर के। अब वो मेटल की कुंडली, अब चुंबकीय क्षेत्र एक तरफ नॉर्थ है, नॉर्थ पोल है, चुंबक का एक तरफ साउथ पोल है, तो चुंबकीय क्षेत्र बल रेखाएँ कैसी जाएँगी? नॉर्थ से साउथ की तरफ जाती हैं। अब बीच में क्या रखी है सर? कुंडली रखी है। अब वो कुंडली क्या होती है? घूमती है। क्या होती है वो कुंडली? घूमती है। जैसे ही वो कुंडली घूमती है तो क्या होता है, चुंबकीय फ्लक्स रेखाओं में परिवर्तन आता है, जिसके कारण मैग्नेटिक फ्लक्स बार-बार परिवर्तित होता है। और आपको पता है जब मैग्नेटिक फ्लक्स बार-बार परिवर्तित होता है, जिसके कारण एक वैद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, और जिसके कारण, उसी वैद्युत वाहक बल उत्पन्न होने के कारण उस, उसमें हम लोगों को प्रत्यावर्ती धारा मिल जाती है। क्या मिल जाती है? इलेक्ट्रिक करंट मिल जाता है। हाँ या ना? चलिए बेटा देखते हैं इसको कैसे। अच्छा, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये जो कॉइल शाफ्ट घूम रहा होगा इसको सर कैसे घुमा रहे हैं? आपने generator देखा होगा, generator को जब चलाते हैं तो ऐसे करके हैंडल लगाते हैं, खट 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 ऐसे करते हैं, हाँ या ना? पूरा generator को ऐसे ऐसे घुमाते हैं। जब हम लोग कर रहे हैं, घुमा रहे हैं, जिसके कारण क्या होता है, वो इंजन चलने लगता है, क्योंकि ऊपर से क्या डालते हैं हम लोग, तेल डालते हैं। क्या डालते हैं? तेल डालते हैं। वो तेल डालते हैं तो वो तेल क्या करता है, उस, उस जो शाफ्ट लगी है उसको घुमाने लगता है, इंजन को घुमाने लगता है। बार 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 कहीं ना कहीं क्या हो रही है, वो मोटर जो हो रही है, वो मोटर क्या कर रही है, वो जो शाफ्ट लगी है उस शाफ्ट को घुमा रही है। तो कहीं ना कहीं मैकेनिकल एनर्जी की जा रही है। क्या की जा रही है? एक यांत्रिकी ऊर्जा आ, हम लोग खर्च कर रहे हैं। किस, किस, आ, किसको घुमाने के लिए? उस जो मेटल की शाफ्ट लगी है उसको घुमाने के लिए, या फिर मेटल की जो प्लेट लगी है उसको घुमाने के लिए। बेटा वही मैकेनिकल एनर्जी हम लोगों को किस रूप में मिलती है? हम लोगों को इलेक्ट्रिकल एनर्जी के रूप में मिलती है, वैद्युत ऊर्जा के रूप में प्राप्त होती है। क्योंकि ऊर्जा संरक्षण का नियम कहता है कि एनर्जी ना तो बेटा नष्ट हो सकती है ना ही उत्पन्न हो सकती है, सिर्फ और सिर्फ ऊर्जा एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में रूपांतरित हो सकती है। हाँ या ना? बिल्कुल। तो यहाँ पर जो एक्सटर्नल मैकेनिकल एनर्जी हमारे द्वारा की गई है बेटा, वही मैकेनिकल एनर्जी अब किस फॉर्म में मिलेगी हम लोगों को? इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में मिलेगी। जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि आपके साइकिल जो होती है, ठीक है, कुछ ऐसी साइकिल होती हैं जिन जिनमें बैटरी वाली साइकिल होती है। सुना होगा कि सर ये बैटरी वाली मेरी साइकिल है, ठीक है, और उस साइकिल की बैटरी तब चार्ज होती है जब आप पैडल मारते हो। क्या मारते हो? पैडल मारते हो, ठीक है, जब आप पैडल मारते हो तब उसकी साइकिल की बैटरी चार्ज होती है। तो आप पैडल मार रहे हो तो कहीं ना कहीं क्या कर रहे हो, मैकेनिकल कर, मैकेनिकल वर्क कर रहे हो। जब आप पैडल मारते हो तो क्या होता है, पैडल से ही अटैच वो मेटल की शाफ्ट लगी होती है, जैसे जैसे आप पैडल मारते हो वैसे वैसे वो शाफ्ट घूमने लगती है। ज्यादा तेज पैडल मारोगे तो ज्यादा तेज वो, अ, जो मेटल की कॉइल होगी वो घूमेगी, जिसके कारण फ्लक्स में परिवर्तन जल्दी जल्दी आएगा। और फ्लक्स में परिवर्तन अगर जल्दी जल्दी आएगा तो हमारी प्रत्यावर्ती धारा जल्दी उत्पन्न होगी और ज्यादा उत्पन्न होगी। समझ में आया? तो आपके द्वारा मैकेनिकल कार्य किया जा रहा है तभी तो वो जो मेटल की प्लेट है वो घूम रही है, हाँ या ना? बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं यही मैकेनिकल कार्य किस फॉर्म में स्टोर्ड होता है बेटा? वैद्युत ऊर्जा के फॉर्म में परिवर्तित हो जाता है, हम लोगों को प्राप्त होता है। बढ़े आगे की तरफ, इसका स्क्रीनशॉट लेना है आपको तो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे और फिर बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट की तरफ। ले लिया स्क्रीनशॉट, हाँ या ना? चलिए सर बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर, अरे क्वेश्चन क्या रहे इसके आगे, और देखते हैं सर इसकी रचना देखते हैं तथा इसका डायग्राम देखते हैं। क्या देखते हैं? इसकी रचना देखते हैं और इसका डायग्राम देखते हैं। प्यारे बच्चों, डायग्राम में अगर हम आपको दिखाएं तो मैंने कहा कि दो मैग्नेट लगी होती है, एक तरफ नॉर्थ पोल और एक तरफ साउथ पोल, तथा बीच में मैंने जैसे बताया था एक कॉइल लगी होती है। क्या लगी होती है? एक कॉइल लगी होती है। उस कॉइल से ही कनेक्ट नीचे की तरफ क्या लगी होती है बेटा? दो शार्प ब्लेड, जिसको हम लोग ब्रशेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्रशेस बोलते हैं। दो ब्रशेस लगे होते हैं, ठीक है, ठीक है। और इन ब्रशेस से ही कनेक्ट क्या लगा होता है बेटा? एक ब्रश से तार का वाई एंड जुड़ा होता है और दूसरे वाले बेटा स्प्लिट रिंग से, ये स्प्लिट रिंग बोलते हैं इनको, क्या बोलते हैं? स्लिप रिंग। क्या बोलते हैं? स्लिप रिंग, ठीक है। एक रिंग से तार का दूसरा छोर जुड़ा होता है और दूसरा, और जो तार का जो दूसरा छोर होता है वो दूसरी वाली रिंग से जुड़ा होता है और उसी के साथ हमारा बल्ब लगा होता है। क्या लगा होता है? बल्ब लगा होता है। आइए समझते हैं इस पूरी संरचना को कि सर ये क्या है और कैसे कार्य करता है, हर एक चीज बारीकी से देखेंगे। तो कहा गया है कि रचना इस, इसके तीन प्रमुख भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? तीन। पहला चुंबकीय क्षेत्र, दैट इज magnetic field, दूसरा आर्मेचर, और बेटा तीसरा क्या होता है? तीसरा होता है बेटा स्लिप रिंग्स एंड ब्रशेस। हाँ या ना? ओके, चलिए पढ़ते हैं। चुंबकीय क्षेत्र, कहा गया है कि यह एक शक्तिशाली अपतलाकार चुंबक नॉर्थ साउथ होता है। इसके द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की बल रेखाएं चुंबक के ध्रुव नॉर्थ से साउथ की ओर होती हैं। जैसा कि मैंने बताया कि दो मैग्नेट रखी जाती हैं और उन दो मैग्नेट के बीच में एक क्या रखा जाता है, एक आर्मेचर रखा जाता है या फिर एक कॉइल रखी जाती है। और ये बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल मैग्नेट होती हैं तथा इन, इनकी जो बल रेखाओं की दिशा होती है वो कैसी होती है, साउथ पोल से नॉर्थ पोल की तरफ। हाँ या ना? ओके बेटा। कहा गया आर्मेचर चुंबक के ध्रुवों के बीच में पृथकृत तांबे के तारों की एक कुंडली एबीसीडी होती है जिसे आर्मेचर कुंडली कहते हैं। कुंडली कई फेरों की होती है तथा ध्रुवों के बीच क्षैतिज अक्ष पर तल के टरबाइन से घुमाई जाती है। कहा गया है कि दो मैग्नेट है, एक मैग्नेट इधर है, एक मैग्नेट इधर है। अब बीच में कौन लगा होता है? बीच में एक बेटा कॉइल लगी होती है। कौन लगा होता है? बीच में एक कॉइल लगी होती है। अब उस कॉइल पर एक रेक्टेंगुलर शेप में कॉइल होती है। कैसी होती है? एक रेक्टेंगुलर शेप में कॉइल होती है और उस कॉइल के ऊपर इंसुलेटेड कॉपर के बहुत सारे टर्न्स लपेटे होते हैं। जैसे मान लेते हैं ये वाला जो हिस्सा है ये नॉर्थ पोल है, ये वाला हिस्सा साउथ पोल है। बीच में मैं कौन हूं? मैं बेटा आर्मेचर हूं। कौन हूं? मैं वो कॉइल हूं, ठीक है। मेरे ऊपर बहुत सारे कॉपर के टर्न लपेट दिए गए हैं। अब मेरा नाम क्या हो गया? आर्मेचर हो गया। क्या हो गया? आर्मेचर। अब मुझे घुमाया जाएगा। अब मुझे क्या किया जाएगा? ऐसे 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 करके घुमाया जाएगा, जिसके कारण मेरे अंदर वैद्युत फ्लक्स में परिवर्तन आएगा। तो समझ में आया चुंबकीय क्षेत्र क्या था तथा आर्मेचर क्या था? हाँ या ना? आर्मेचर क्या है? एक चुंबक के ध्रुवों के बीच में पृथकृत इंसुलेटेड तावों के ता, तांबे के तारों की एक कुंडली है जो कि एबीसीडी होती है, जिसे आर्मेचर कुंडली कहते हैं, आर्मेचर कॉइल कहते हैं। कुंडली कई फेरों की होती है, इसके बहुत सारे नंबर ऑफ टर्न्स होते हैं इस पे, तथा ध्रुवों के बीच क्षैतिज अक्ष पर, बेटा कैसे, हॉरिजॉन्टली क्षैतिज अक्ष पर जल के टरबाइन से घुमाई जाती है। ठीक है, कैसे घुमाई जाती है बेटा? इस, इसको जैसे अगर मैं कहूँ कि dynamo को कैसे घुमाया जाता है, बिजली बनाई जाती है, तो क्या होता है बेटा, आपने सुना होगा कि झरना से बिजली बनाई जाती है। सुना है आपने कि झरना से बिजली बनाई जाती है? कैसे झर, जब ऊपर से पानी पहाड़ों से नीचे की तरफ गिरता है तो वहां पर कुछ टरबाइन पंखे जैसे लगे होते हैं और उन पंखों पर जब बिजली गिरती है तो वो पंखे खटखट खटखट ऐसे घूमने लगते हैं, और जब वो पंखे घूमते हैं जिसकी वजह से ये जो आर्मेचर है ये भी घूमने लगता है। समझ में आया? ठीक है, तो इसको बोलते हैं। तो वहां पर क्या आ रहा है, ऊपर से पानी गिर रहा है, अब कोई दूसरी एनर्जी नहीं लग रही, हम लोग बहुत आसानी से वैद्युत ऊर्जा उत्पन्न कर लेते हैं। कैसे बेटा? हम लोग मैकेनिकल एनर्जी से वैद्युत ऊर्जा कैसे उत्पन्न कर रहे हैं कि ऊपर से झरना है, झरना नीचे जब गिरता है तो यहाँ पर क्या लगा देते हैं, एक टरबाइन लगा देते हैं। क्या लगा देते हैं? टरबाइन, पंखा लगा देते हैं। उस पंखे पर वो झरना गिरता है जिसके कारण पंखा घूमने लगता है, और जब पंखा घूमता है और पंखा से ही अटैच ये वाली कॉइल भी लगी होती है। कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और फिर बढ़ते हैं आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए इसके, इसका स्क्रीनशॉट। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं सर नेक्स्ट क्या कह रहा है। नेक्स्ट हमारा है sir slip rings and brushes. Sir slip rings क्या कहलाती है? कुंडली के सिरों का संबंध अलग-अलग दो तांबे के छल्लों से होता है जो पास में एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते हैं और कुंडली के साथ उसी अक्ष पर घूमते हैं। इन्हें स्लिप वलय दैट इज स्लिप रिंग्स कहते हैं। इन छल्लों को दो कार्बन के ब्रशेस एक्स तथा वाई स्पर्श करती रहती हैं। ये ब्रशेस स्थिर रहती हैं तथा छल्ले इन ब्रशेस के नीचे फिसलते हुए घूमते हैं। इन ब्रशेस का संबंध उस बाह्य परिपथ से कर देते हैं जिसमें वैद्युत धारा भेजनी होती है। समझना बेटा, क्या होता है कि ये जो आर्मेचर की कॉइल है, इस आर्मेचर की कॉइल से क्या जुड़ा होता है? सबसे पहले दो रिंग जुड़ी होती है। क्या जुड़ी होती है? दो कॉपर की रिंग जुड़ी होती है, जिनको हम लोग स्लिप रिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्लिप रिंग बोलते हैं, हाँ या ना? तथा और ये दोनों स्लिप रिंग एक दूसरे से कनेक्ट नहीं होती हैं। इन दोनों स्लिप रिंग से क्या अटैच होते हैं? दो ब्रशेस अटैच होते हैं। क्या होते हैं? दो ब्रशेस अटैच होते हैं तथा ये जो दो ब्रशेस हैं ये फिक्स्ड रहते हैं। घूमता कौन है? ये स्लिप रिंग्स घूमती हैं तथा ये स्लिप रिंग्स उन ब्रशेस से अटैच होते हैं, मतलब छूते हैं, टच कर रहे होते हैं। ठीक है, ऐसे करके मान लेते हैं ये हमारी स्लिप रिंग है और ये दो ब्रशेस हैं, तो ये स्लिप रिंग ऐसे ऐसे घूमती रहेगी, मतलब मैं अपना हाथ तो ऐसे पूरा नहीं घुमा पाऊंगा, ये स्लिप रिंग ऐसे ऐसे घूमती रहेगी, लेकिन ये जो ब्रशेस लगे हैं, ठीक है, ये अपनी ही जगह पर रहते हैं। एक ब्रश से और ये दोनों एक ब्रश से एक ब्रश एक्स होता है, एक ब्रश वाई होता है, ठीक है, और दोनों ब्रश से बेटा क्या अटैच होता है? बेटा हमारा एक्सटर्नल सर्किट अटैच होता है। समझ में आया? तो बेटा ये तीन भाग में कहीं ना कहीं हमारा generator बनके तैयार होता है। कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना? जल्दी से ले लेंगे इसका स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट, ले लिया क्या? चलिए आइए बढ़ते हैं सर आगे की तरफ। कहा गया है कि सर इसकी वर्किंग बताइए, कैसे कार्य करता है। समझना थोड़ा लेंदी है, बहुत आसान है, बिल्कुल आपको मतलब कहानी की तरह समझ में आ जाएगा। पहले पढ़ते हैं। कहा गया है कि सर जब आर्मेचर कुंडली एबीसीडी घूमती है तो कुंडली में से होकर जाने वाली फ्लक्स रेखाओं की संख्या में परिवर्तन होता है, अतः कुंडली में धारा प्रेरित हो जाती है। मान लो कुंडली क्लॉकवाइज दिशा में घूम रही है तथा किसी क्षण क्षैतिज अवस्था में है, जो कि चित्र में दिखाया गया है। इस क्षण कुंडली की भुजा ए बी ऊपर उठ रही है तथा भुजा सी डी नीचे आ रही है। फ्लेमिंग्स के दाएं हाथ के नियम के अनुसार इन भुजाओं से में प्रेरित धारा की दिशा वही है जो चित्र में दिखाई गई है। अतः धारा ब्रश एक्स से बाहर जा रही है, अर्थात यह ब्रश धन ध्रुव है तथा ब्रश वाई पर वापस आ रही है, अर्थात यह ब्रश ऋण ध्रुव है। जैसे ही कुंडली अपनी ऊर्ध्वाधर स्थिति में गुजरे, गुजरेगा, ऊर्ध्वाधर स्थिति से गुजरेगा, भुजा ए बी नीचे की ओर आने लगेगी तथा सी डी ऊपर की ओर जाने लगेगी। अतः अब धारा ब्रश वाई से बाहर निकल जाएगी तथा ब्रश एक्स पर वापस आ जाएगी। इस प्रकार आधे चक्कर के बाद बाह्य परिपथ में धारा की दिशा बदल जाएगी, अतः परिपथ में प्रत्यावर्ती धारा alternating current उत्पन्न होती है। समझना बेटा चीज को, क्या होगा बड़ा आसानी से समझना, मैं अपने हाथ से समझाऊंगा, ठीक है। इधर की तरफ क्या है, इधर की तरफ हमारा आ, एक नॉर्थ पोल है, इधर की तरफ हमारा एक साउथ पोल है, बीच में आर्मेचर कॉइल रखी है, मैंने बीच में एक आर्मेचर कॉइल रख दी, ठीक है। अब ये आर्मेचर कॉइल क्या हो रही है बेटा, इस आर्मेचर कॉइल को घुमाएँगे, क्या कर रही है, आर्मेचर कॉइल घूम रही है। जैसे जैसे आर्मेचर कॉइल घूमेगी क्या होगा, जब ये आर्मेचर कॉइल घूम रही है तो इस कंडीशन में देखना, जब तल के कैसे रखी है बेटा, magnetic field के कैसे रखी है, ये magnetic field के परपेंडिकुलर जब रखी जाएगी, ठीक है, magnetic field लाइंस है और ये कॉइल बिल्कुल परपेंडिकुलर रखा है। इस कंडीशन में सबसे ज्यादा चुंबकीय बल रेखा इस, इस कॉइल से गुजरेगी, बिल्कुल, मतलब फ्लक्स की वैल्यू ज्यादा होगी, हाँ या ना। जैसे जैसे इसको मैं घुमाऊँगा, जैसे जैसे इसको मैं घुमाऊँगा, तुरंत क्या होता जाएगा बेटा, फ्लक्स की वैल्यू कम होती चली जाएगी, हाँ या ना। एक कंडीशन ऐसा आएगा कि फ्लक्स की वैल्यू जीरो हो जाएगी। कब, जब ये आ, तल हमारे चुंबकीय क्षेत्र से कैसा हो जाएगा बेटा, कुंडली का तल, मतलब कुंडली और चुंबकीय क्षेत्र के बीच में कितना एंगल बनेगा सर, एंगल बनेगा जीरो डिग्री का, जब समांतर होंगे, ठीक है। मतलब ये कुंडली है, ये हमारे क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है, और दोनों के बीच में एंगल कितना बन रहा है बेटा, समांतर है। समांतर है अगर, तो हम लोग क्या कहेंगे, जितनी भी बल रेखाएँ वो ऊपर से निकल जाएँगी, कुछ नीचे से निकल जाएँगे, मतलब इस कंडीशन में फ्लक्स की वैल्यू जीरो। फिर ये तल नीचे घूमेगा, फिर फ्लक्स की वैल्यू बढ़ने लगेगी, फिर थोड़ी देर बाद फ्लक्स कैसा, फ्लक्स की वैल्यू कैसी हो जाएगी, शून्य हो जाएगी, फिर बढ़ने। तो आपको समझ में आया कि फ्लक्स की वैल्यू बढ़ रही है। पहले क्या हुई, मान लेते पहले ऐसे जीरो थी, पहले जीरो थी, जीरो से बढ़ी, बढ़ने के बाद एक मैक्सिमम पॉइंट पर आ गई, फिर मैक्सिमम पॉइंट से फिर घटने लगी, फिर घटने लगी, फिर जीरो हो गई, फिर जीरो से बढ़ने लगी, बढ़ने लगी, और फिर कहीं ना कहीं क्या हो रही है, जीरो से हाई पहुँच रही है, फिर हाई से कम हो रही है, फिर कम से जीरो, फिर जीरो से कैसी हो रही है, फिर हाई हो रही है, फिर हाई से घट रही है। कुछ इस तरीके से फिनोमिना हो रहा है। इसके कारण क्या होगा बेटा कि जब आर्मेचर कॉइल एबीसीडी बेटा घूमेगी तो क्या होगा, कुंडली से, आ, कुंडली में से वैद्युत रेखाएँ जो होंगी वो गुजरेंगी, जिनके कारण फ्लक्स उत्पन्न हो जाएगा। फ्लक्स उत्पन्न होगा, फ्लक्स में परिवर्तन होगा तो धारा, प्रत्यावर्ती धारा उत्पन्न होगी। तथा प्रत्यावर्ती धारा जो उत्पन्न होगी पहले कैसे होगी, क्लॉकवाइज होगी, ठीक है। अब जब वो, जब मान लेते हैं तल के कैसे है बेटा, इस तरीके से है। अब जब वो ऐसे घूमेगी, पहले क्लॉकवाइज घूम रही है, ठीक है, अब जब वो उल्टे घूमेगी, नीचे आएगी, नीचे डायरेक्शन में आएगी, अब प्रत्यावर्ती धारा क्या कर लेगी, अपनी दिशा को परिवर्तित कर लेगी। क्योंकि फ्लेमिंग्स के कौन से हाथ के नियम के अकॉर्डिंग बेटा, फ्लेमिंग्स के दाएँ हाथ के नियम के according, Fleming's right hand rule हम लोगों ने इससे पहले पढ़ा है, वो क्या बताता है, प्रेरित धारा की दिशा बताता है, हाँ या ना। तो अगर हम लोग दोनों कंडीशन में, इधर देख लेना जरा, देखो अभी कुछ इस तरीके से है, अभी कैसी है बेटा, ए बी सी डी कुछ इस तरीके से है, ठीक है, कुछ इस तरीके से है। तो यहाँ पर जो हमारी करंट की डायरेक्शन वो कैसी है, क्लॉकवाइज है। कैसी है करंट की डायरेक्शन, क्लॉकवाइज है। लेकिन जब ये तल ऐसे करके आ जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तब करंट की डायरेक्शन कैसी हो जाएगी, एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगी। इसी की वजह से प्यारे बच्चों, इसी की वजह से जो हमारे ग्राफ मिलेगा कैसा मिलेगा, जो हमारा ग्राफ मिलेगा वो कैसा मिलेगा कि पहले तो हमारी धारा बढ़ेगी, फिर बढ़ने के बाद फिर घटेगी, फिर जीरो हो जाएगी, फिर एंटी क्लॉकवाइज आएगी, फिर जीरो हो जाएगी, फिर बढ़ेगी, फिर घटेगी, फिर जीरो हो जाएगी। कुछ ना कुछ इस कंडीशन पे इस तरीके से क्या मिलेगी हम लोगों को, alternating current मिलेगी। alternating current का मतलब होता है कि करंट क्या होता है, पहले बढ़ता है, फिर घटता है, फिर जीरो हो जाता है, फिर बढ़ता है, फिर घटता है, फिर जीरो हो जाता है। कुछ इस तरीके से करंट हमारा चलता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रत्यावर्ती धारा बोलते हैं, alternating current बोलते हैं। बताइए कोई दिक्कत परेशानी हाँ या ना? नहीं होगी तो जल्दी से ले लेंगे इसका स्क्रीनशॉट और फिर बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। ले लिया क्या? चलिए बेटा, समझ में आया क्या यहां तक प्यारे बच्चों? आशा करते हैं कि आपको, आ, AC generator बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए आप विजिट करेंगे Magnet Brains के Hindi medium and English medium के यूट्यूब चैनल पर, एप्लीकेशन पर एंड वेबसाइट पर। प्यारे बच्चों, Magnet Brains Hindi medium and English medium CBSE board के साथ साथ UP board, MP board, Delhi board, Bihar board and Rajasthan boards की भी क्लासेस प्रोवाइड कराता है, जिनको आप देख सकते हैं। Magnet Brains Hindi medium and English medium e notes and e books की भी फैसिलिटीज प्रोवाइड कराता है, जिनको आप अवेल कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Facebook, Instagram, Twitter and Telegram आप सभी लोग चलाते हैं, तो यहाँ पर भी Magnet Brains Hindi medium and English medium को जरूर जरूर फॉलो कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।